आज हम शंत्र के बारे में च्रक्चा करने वाले हैं सम्मूहन बशीकृण। आद भुंत प्रवल मंत्र माने जाते हैं यदि शत्रु को शम्मूहन करना हो तब भी मंत्र कारे करता है परिवार में कलय हो विद्ग्र वह मचा हो परिवाद तूटने वाला हो ऐसे में भी शम्मूहन का प्रियोग करने से किशी भी प्रिकार का कोई दोश नहीं माना जाता अक्सर देखा गया है कि शम्मूहन खासकर सत्रून के ऊपर और इस्त्री के ऊपर लोग चलाना ज्यादा पसंद करते हैं लेकिन हम आपको मत्र का प्रियोग करेंगे तो बहुत जल्दी ही शित हो जाएगा और बहुत जल्दी ही शित हो जाएगा सम्मूहन हो चाहे मरण हो चाहे मूट हो किसी भी प्रिकार का तंत्र हो यदि परोगकार के लिए किया जाता है किसी अच्छे कारे के लिए किया जाता है तो आई सारे मंत्र सफल हो सकते हैं अब मरण का मतलब यह नहीं होता कि आप मरण प्रियोग करेंगे तो सामने वालेगे उन्हें तू ही हो जाएगी मरण प्रियोग कई तरह से किये जाते हैं मरण प्रियोग का विशे शत्रू शेन संगहार करना हो उसमें मरण उचाटन प्रियोग करें चाहे जहां उसकी सिर उसका दीवाल में टकड़वा देंगे, तो यह सब क्या है कि ऐसे में मंत्र आपके विफल हो जाते हैं, यहां सत्रू को मित्र भाउना उसके अंदर पैदा करनी हो, परिवार में बिग्रह मचा हो, कलाह मची हो, लडाई जगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ऐसे में भी आप शम्मुहन या वशी गरण का प्रियोग कर सकते हैं, जिससे पूरा परिवार जो है एक हो जाएगा, शम्में मित्र भाउना अपना प्त्र की भाउना जाग जाएगी, जिसके कारण रडाई जगड़े, कलाह आदी प्यादी चीज़ें बंद हो जाती हैं, जैन धर्म में एक शम्मुहन मंत्र का उलेख है, और हम आपको बता दें कि जहाँ जैन चारों वारी बात आती है, वहाँ से यदि कोई मंत्र निकल के आता है, तो बहुत ही प्रवल मंत्र होता है, यतना प्रवल मंत्र होता है कि उसमें कुछ ही मिलिट लगते हैं कारण पूर्ण होने में, हाम आज आपको दो मंत्र बता रहे हैं कि आप कृषी का करने का ये और ?! कि आपको किशी परोग कार के हितु उसको कर सकते हैं, जैसे किशी मित्रित्र के यहां लाई जगडा मचा है, पत्ती पत्नी विवाद चल ला है, शाष्य शुर्म विवाद चल ला है, ऐसी इस्तिति में आप ऐसे शम्मोहन का प्रियोग करेंगे, तो सारी चीजें शही हो को स sare आप लोग कन्फी मीत्र जाते मंत्र घूड़ते रहते हैं, मंत्र वैसे हम रिख दिया करते हैं, और जो संभव होगा, भूत सारे मंत्र हुम् रिखनी पाते हैं, मोबायल से लिखना संभव होता है, म मेरी देरे ज़्यादा संभव है नहीं है, इस प्रकार का मंत्र है और बहुत ही आसान और बहुत छोटा मंत्र है इसको आसानी शेशिद्ध किया जा सकता है बस थोड़ी शी शामागरी लगती है जो आपकी 10-20 रुपे पर शामागरी आराम से आ जाती है शामागरी क्या है जैसे है अपने को बस में करना है या जिसके उपर हमको शम्मूहन त्योग करना है तो अपने दाहने हाथ के नापून का एक छोटा सा अंस इतना नहीं कि शामने वाला बीमार हो जाए छोटा सा अंस लेना है और उसको एक किसी चीज के उपर उसको जला देना है जब उसकी भस्में बन जाए तो उसम्म भस्में को थोड़ी से एक कुडिया में रख लेना है और इसके बाद इश्म मंत्र की आपको 21 माला जाप करनी है किस दिन जाप करनी है जब हम आम तरह हनमान जी को प्रिशन करने के लिए मंत्र का जापन करते हैं तो हम सुपवार को सनिवार को कर सकते हैं मंगलवार को कर सकते हैं गुरुवार को भी हनमान जी के मंत्रों का जापन उनको प्रिशन करने के लिए कर दिया जाता है और गुरु चरम सीमा पर रहता है मतलब अती तेज रहता है तो ऐसे में दी मंत्र विफाल होते हैं तो उस समय हमें नुक्सान के ज्यादा पत्रे रहते हैं लेकिन गुरुबार के दिन हर्मान जी महारात का तेज जो है सरीर का जो तेज है एकदम ठंडा रहता है उस दिन वो शांती कि ही हर्मान जी की यह दूरत है किसी विशेश कार का कहने का मतलब कि आपके घर के अंदर कोई विशेश कश्ट है विशेश बादा है ग्रह दोश है भूत प्रेद बादा है ऐसे में यदि मंगलवार के दिन और सनिबार के दिन आप कोई मंत्र का जाप करते हैं तो आपकी को वाधा मिट जाती है लेकिन जब मानवानी महाराज से कोई थंडा कार करवा ना हो एकदम थंडा वाला कार तो ऐसे में आप गुरुबार को जाब करिए अतिफल की प्राप्ति होगी तो यही मंत्र बोलते हुए जिस भी बैक्ति को आपको कुछ हम मुहित करना है उसको पता नहीं चलना चाहिए उसके सिर्फ वो भवोती डाल दीजे बारा से चौवे सो अति हुई तो बहात्तर घंटे लगते हैं और उसके सुभाव में परिबर्तन देखने को मिल जाता है कई लोग इस चीज को खिलाते भी हैं लेकिन हम खिलाना प परणन दिया गया है कि सिर पर डालेगा दिया गया है लिकर अलाग-अलाग तांत्रिक शोधों में यह भी निकला है कि कई लोग उसको खिला भी देते हैं लेकर हमारा मत है कि खिलाना नहीं चाहिए ठीक है इस तरह है उसके दिमाग में परिबर्टन होने लगता है और उसक तकलिफ दे रहे हैं तो इस मंतर के दिया आप लगातार जाब करते हैं तो शत्रू आपकी तरफ आकरसित होते हैं और मित्र भावना उनके अंदर जाग जाती है और वो आपको नुक्षान पहुचाने के वारे में सोचना बंद कर देते हैं ऐसे इस मंतर के अच्छे प्रमार देखे गए हैं हमारे एक मित्र थे रामकुमार जी रामकुमार जी अपने शत्रूं से बहुत ज्यादा प्रेशान थे कोई ना कोई तंत्र उनके उपर चलाया जाता था या सामने रास्ते में उस जमाले में साइटी चला करती थी 2004 में हमारे यहां ज्यादा दुबस्थाएं नहीं थी तो उस समय लोग उनके जो शत्रू थे लाची डंडा लेकर रोड में खड़े हो जाते थे उनका रस्ता बंद कर देते थे उनको निकलने के लिए मतलब कहा जाए तो अती परिशान हो गए थे खेती वाड़ी का कोई जगड़ा था वैसा कोई खास जगड़ा भी थी कोने इस मंत्र का सीधा सीथा एक लाक ब जापन किया हनुमान जहनती से शुरू किया और प्रती दिन उनका यह साथ कि हम को 11 माला जब करनी है और अचे-शजप की नें माला तक जब अपना अनुवाह हमारे साथ सेयर किया और उन्हें ने पताया कि आपस्द वारा संपूर्ण हो रहा था इसके हम संपूर्ण आहूती दे रहे थे कि कि इस मंत का कितना जाग करो इसकी 2% आहूतियां देनी होती हैं को हैं दी कहने का मतलब है कि आप सो वार करीब जब रहे हो तो उसका सो का दो परसंट आप निकालके उसकी आहूतियां दीजिए उन्होंने दो लगभग उनने कई मालाएं हवन की की थी मतलब आती परिथान थे तो उनको लग रहा था कि किसी तरह सत्त्रू हमारा काबू में आ जाए हमको नुक्सान पहुंचाना बंद कर दें उनने कई सालों से जगडे के विवात के कारण अपने खेत में बीज तक नहीं बहुत थे बहुत सारी शमिश्या थी और जब इस मंदर का संपूर्ण हुआ तो बारा से चौवेस घंटे सायद लगा होगा और सत्त्रू के सामने ये जाही रहे थे तो उसने सामने से जैराम जी किया और जब ये अपने खेत में जाने लगे तो किशी ने कुछ नहीं बोला मतलब जो पहले जगड़ा जिस चीज से रहता था कि हमारे खेत से आप ना गुजरें ऐसी इस्तिती थी तो सारी चीज अपने आप सांथ हो गई सत्त्रू कुछी दिन लगे दो चार दिन लगे और उनका आना जाना हो गया तेवहारों में एक दूसरे का बुलाना चलाना शुरू हो गया इस तरह की भावना हैं उनके अंदर जागरित हो गई तो ऐसे कार्रों में आप सम्मुहन बशीकण मंत्रों का प्रियोग करते हैं तो बड़ी जल्दी ही इसके सफ़ल हैं वो विफल होने के उसके चांस जादा रहते हैं यह हो गया हनुमान जी का मंत्र है जैन तंत्र साधना में मंत्र है जो हमारी गुरूजी की डाइरी में उपलब्द था इसके भी पर एक्षण और प्रभाव अच्छे दिखे जाते हैं आम ने आपको वीडियो के पहले ही द्योग कर सकते हैं लेकिंगे सभी के अंदर नित्र भावना जक्रत करने हैं तो नुख्षान पहुंचाने है तो बिल्कुल भी चम्मूहन या बश्रीकण मंत्रों का प्रियोग नहीं करना चाहिए कई लोगों का मानना होता है कि कोई ऐसा में बोहनी या मन्त्र को चलाएं उसके साथ कुछ ऐसा करने के उद्देश से तो ऐसे में भी मंत्र अक्सर विफल होते हैं क्योंकि आप नुक्सान पहुंचाने के उद्देश से ऐसे मंत्रों का जापन करते हैं तो आपका जापन भी हर होता है लेकिन मंत्र सफल नहीं होता वही आप इशी के परिवार में मंत्रिक साधना एक एशी पुस्तक का पुस्तक से लिया गया है और इस मंत्र के भी प्रुभाव अच्छे खासे देखे जाते हैं आभी पुस्तक है या नहीं है नहीं पता लेकिन उस जमाने में थी और इस पुस्तक को हम लोग पढ़ा करते थे और बहुत शारे मंत्रों का इ दिए साबूत आपको चावल लेने हैं कम से कम आप चार से पांच साबूत चावल दीजिए तूटा उटा ना हो और इश्य मंत्र को आप 21 बार जपिए क्योंकि यह मंत्र अपने आप में ही शेम शिद्धित माना जाता है और 21 बार इश्य मंत्र का जापन करने के बाद उन चावलों में फूप मारिए और किशी तरह उन चावलों को अपने सत्रू या परिवार में जिससे विवाद चल लहा हो परिवार को उस्ताइव उजित करना हो ऐसे में आपको वो चावल उसको खिलाने पढ़ेंगे चाहे किशी भी तरह आप खिलाएं उसके खाने में डाल कुछ भी करते हैं कैसे हं लबस को खाना चाहिए तो उसके प्रभाव अच्छे खासिए देखे जाते हैं कई लोग मंत्र का जापन करते हैं करते हैं तो हम भी चाहते हैं कि आप भी करें कि इसकी बराबर 21 माला आप जब कर लें, एक माला आप हबन कर दें, परिक्षन किया हुआ है, कई लोगों को बताया हमने, और बेज़े से हमने बताया कि इसको ना भी इंदी पुई शिद्ध करें, 7 बार या 11 बार जब करके, मतलब पढ़के खिला दें, तब भी काम हो जाता है और कई लोगों का उनको जब करना पड़ा है, 21 माला जब करना पड़ा है, 108 बार हवन भी करना पड़ा है, और उसके बाद उनने किया है, तो उनका तो चूका ही नहीं है, उनका कार तो वही गया है, ठीक है, मंत्र हैं, और कोशिश करेंगे कि इस मंत्र को हम लिख देंगे, एदिको एक्षो को जैन तंत्रसादना की तरह अपता हमें बताये तो उसके और भी हमारे पास मंत्र हैं तो हम आपको लब्द करा देंगे अपने शाब से पैसे पहले मंत्र का प्रियोग करिए हनमान जी महराज के मंत्र का उसके क्या है वो हमारी हैबिट में भी होते हैं बजू और हैबिट के अलावा हमें विश्वास भी होता है और जहां विश्वास की कीमत जादा होती है विश्वास या सिर्धा जिस तरफ लग साधना का मंत्र अच्छा कार कर देता है कभी कभी बजू का मंत्र भी कार कर देता है लेकिन बबजू के मंत्र में कुछ खासियत होती है और जैन तंत्र साधना यह गुप्त तंत्र साधना है क्योंकि इसका उलेक ज्यादा नहीं मिलता लेकिन बहुत प्रवल साधना है मंत्र ह तो समझे लिए अचूक ही होता है उसकी जादा शिद्धी नहीं रहती उनकी थोड़ी शी शिद्धी रहती है लेकिन काम अच्छा कर देते हैं चाहें तो मंत्र एक बार हम और सुना सकते हैं इसके बाद आप प्रियोग अपने इस तर से कर सके थे अब आप इसका प्रियोग क इस मंत्रों का प्रियोग करिए तो प्रियोग हमेसा ही सफ़ल होंगे जैशी राम